Government of Jammu and Kashmir की तरफ से एक निर्णय लिया गया था, जिसमें कहा गया था कि सभी जो winter vacations होते हैं या जम्मू डिवीजन्स में जो स्कूल्स के एग्ज़ाम्स होते हैं, तो उनके सेशन को जो है वो मार्च से ही चलाया जाए। मार्च अप्रैल के सेशन में ही जो है उनके एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट किए जाएं और उसी सेशन को जो है वो मार्च अप्रैल से ही जो है वो चलाया जाए। जिस तरह से आप जानते हैं कि पहले दो जो है वो दो सेशन के हिसाब से जो है वो चलाया जाता था। एक जो है वो जम्मू डिवीज़न के हिसाब से समर vacation जो है, समर, माफ़ करेंगे, समर सेशन जो है वो चलाया जाता था और दूसरा जो है वो winter सेशन जो है वो चलाया जाता था। Winter सेशन में अगर आ, मैं आपको बता दूं तो जम्मू डिवीज़न के कुछ डिस्ट्रिक्ट जो है वो उसमें फॉल करते थे, जिस तरह से डोडा हो गया, रामबन हो गया, किश्तवाड़ हो गया, इस तरह के इलाके जो हैं उनमें जो है वो winter vacation चलाया जाता था और कश्मीर डिवीज़न में पूरे जो है overall winter vacation, winter session जो है वो चलाया जाता था। लेकिन उसके बाद जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट की तरफ से एक निर्णय लिया गया था कि इन सेशंस को जो है वो एक सेम तरह से चलाया जाएगा। जिस तरह से जम्मू में समर सेशन जो है, समर सेशन के हिसाब से जो है मार्च और अप्रैल के बीच में जो है वो सेशन स्टार्ट किया जाता था और उनके एग्ज़ाम जो हैं फरवरी मार्च में जो है वो कंडक्ट किए जाते थे, तो उस तरह से ही जो है वो बाकी सेशन को भी जो है वो चलाया जाए। आपने देखा होगा इस साल भी जो है वो टेंथ ट्वेल्थ जो है एग्ज़ाम्स हैं उनको कंडक्ट नहीं किया गया और उनका सेशन भी जो है वो मार्च के लिए ही कहा गया। लेकिन बढ़ती ठंड, जिस तरह से कश्मीर के अंदर, कश्मीर डिवीज़न के अंदर जो जिस तरह से ठंड बढ़ी और वहाँ की जो बर्फ़बारी वहाँ पे हो रही थी, उसके बाद जो है वो कहीं ना कहीं विरोध जो है वो लोगों के द्वारा भी किया गया, पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट्स की गई और बाकी लोगों ने भी जो है वो विरोध किया इस चीज़ का कि बच्चे जो हैं वो ठंड में जो है वो इस vacation जो ये इस तरह से नहीं चला सकते। और इस तरह का भी एक निर्णय लिया गया था जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट की तरफ से कि छुट्टियाँ जो हैं, vacations जो हैं वो नहीं होंगी। आखिर क्यों नहीं होंगी? क्योंकि उन्होंने उस पर एक तर्क दिया था कि स्कूल्स के अंदर जो है वो हीटर्स लगाए जाएंगे, स्कूल्स के अंदर उनको फैसिलिटीज़ दी जाएगी बच्चों को, जहाँ पे ठंड नहीं होगी, लेकिन उनका जो है वो कंटिन्यू सेशन जो है वो चलाया जाएगा, उनको जो उनकी क्लासेस हैं वो कंटिन्यू जो है वो सर्दी में भी चलेंगी। लेकिन बढ़ती ठंड और जिस तरह से मैंने आपको बताया कि लोगों ने भी जो है वो विरोध किया इस चीज़ का, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए जो है Government of Jammu and Kashmir School Education Department, Civil Secretariat Jammu and Kashmir की तरफ से जो है वो vacations जो है winter vacations जो है वो उसका ऑर्डर जो है वो जारी कर दिया गया। और इसी ऑर्डर के तहत जो है वो मैं ये सब जो चीज़ें आपको है वो बता रहा था शुरुआती तौर से कि पहले जो है जम्मू जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट की तरफ से एक जो है वो निर्णय लिया जा रहा था, इनका सेशन जो है वो मार्च से चलाया जाए और vacations जो है वो नहीं दी जाएंगी और स्कूल्स के अंदर जो है वो फैसिलिटीज़ दी जाएंगी। लेकिन बढ़ती ठंड की वजह से इस तरह का जो है वो ऑर्डर जो है वो निकालना पड़ा गवर्नमेंट को और उन्हें जो है ये अंदाज़ा लग गया कि इस तरह का ऑर्डर जो है या इस तरह की चीज़ें जो है वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जो सेशन जो चलाए जा रहे थे दो हिसाब से, winter सेशन और समर सेशन, और उसी हिसाब से जो है वो इन इलाकों में चलेंगे, क्योंकि ठंड यहाँ पे कहीं ज़्यादा होती है और कश्मीर के इलाके में भी कहीं ज़्यादा जो है वो ठंड हमें देखने को मिलती है। लेकिन अब मैं आपको बता दूं कि ऑर्डर जो है वो जारी कर दिया गया winter vacations का, जिसमें जम्मू डिवीज़न के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स और ख़ास करके कश्मीर डिवीज़न जो है उसमें winter जो, winter जोन में इन इन्होंने vacation जो है वो जारी किए, उनकी डेट्स जो है वो जारी की। और अगर मैं आपको डेट बता दूं तो फिफ्थ तक जो है वो एक दिसंबर से जो है वो छुट्टियां जो है वो पड़ जाएंगी, उन्हें एक दिसंबर की जो है वो डेट दी गई। और जो सिक्स टू एट स्टैंडर्ड तक है उन्हें ट्वेल्व दिसंबर से जो है वो छुट्टियां जो है वो डेट दी गई है और नाइन टू ट्वेल्थ का जो है वो नाइन दिसंबर से जो है वो डेट जो है वो दी गई है। लेकिन इससे पहले अगर मैं बात करूं तो जम्मू कश्मीर की गवर्नमेंट की तरफ से ये भी जो है वो निर्णय जो है वो रखा गया था कि इस तरह की चीज़ें जब vacations होंगे इन्हें हम vacations को कैंसिल कर दिया कर देंगे और सेशन जो है वो मार्च के हिसाब से ही चलाएंगे। और जो दूर दराज के इलाके हैं जहाँ पे बर्फ़बारी ज़्यादा होती है, जहाँ पे बच्चे आ नहीं सकते, अगर बर्फ़बारी ज़्यादा हो जाती है, तो ठंड ज़्यादा हो जाती है, किसी कारण से बच्चे वहाँ तक नहीं पहुँच सकते, जो दूर दराज के इलाके, जो फार फ्लॉन्ग एरियाज़ हैं, उन इलाकों के लिए उन्होंने कहा वहाँ की जो लोकल एडमिनिस्ट्रेट एडमिनिस्ट्रेशन है वो वहाँ पे ऑर्डर, लोकल लेवल पे एक ऑर्डर निकाल सकती है और उन स्कूलों को कुछ दिन के लिए या कुछ देर के लिए वेदर कंडीशन के हिसाब से जो है वहाँ पे उस ऑर्डर को निकाला जा सकता है बंद करने का। लेकिन बाकी जो स्कूल्स हैं, बाकी जो एरियाज़ हैं, वहाँ पे उसी उसी तरह से जो है वो स्कूल चलते रहेंगे जिस तरह जम्मू के अंदर चलते हैं, उसी तरह से वहाँ पे क्लासेस कंटिन्यू चलती रहेंगी और सेशन जो है वो मार्च से ही जो है वो कंडक्ट किया जाएगा और एग्ज़ाम भी जो है वो मार्च में ही कंडक्ट किए जाएंगे जम्मू डिवीज़न की तरह। और समर, जिस तरह से समर जोन में जिस तरह से उनको किया जाता है समर सेशन की तरह। लेकिन लोगों के विरोध के बाद, कश्मीर के अंदर जब लोगों ने विरोध किया, उसके अलावा वहाँ के पॉलिटिकल लीडर्स ने जो है वो विरोध किया, तो उसके बाद इसको निर्णय को चेंज किया गया और एक ऑर्डर जो है वो जारी किया गया। जिस तरह से मैंने आपको बताया, एक दिसंबर को जो है वो फिफ्थ तक जो है वो छुट्टी की जाएगी, फिर सिक्स टू नाइन तक जो है, एट तक जो है वो बारह दिसंबर को की जाएगी और उन्नीस दिसंबर को जो है वो नाइन टू ट्वेल्व तक जो है वो छुट्टी जो है वो की जाएगी। तो इस तरह का ऑर्डर जो है वो निकालना वो बिल्कुल ज़रूरी हो गया था। और आप भी जानते हैं कि इन इलाकों में जो है वो ठंड जो है वो कहीं ज़्यादा होती है और काफ़ी लोग इस समय परेशान भी थे पहले कि क्या सच में बच्चों को जो है वो छुट्टी vacations जो है वो डिक्लेयर होंगी कि नहीं होंगी, क्या क्लासेस कंटिन्यू चलती रहेंगी, क्योंकि चर्चा में लगातार की इस तरह की चीज़ें जो है वो चल रही थी। लेकिन कल के दिन एक ये ऑर्डर जो है वो निकाल दिया गया है, जो है फर्स्ट दिसंबर, ट्वेल्थ दिसंबर और नाइनटीन दिसंबर अलग अलग जो क्लासेस तक जो है वो उन्होंने छुट्टी जो है वो डिक्लेयर कर दी गई है। प्रिंसिपल सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन के द्वारा जो है वो ये ऑर्डर जो है वो निकाला गया है और उस ऑर्डर के तहत ये vacations जो हैं वो डिक्लेयर कर दी गई हैं। यही आप तक जो है वो खबर पहुंचाने इस समय में जुड़ा था। तब तक देखते रहें टीएलआर। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।